नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल motivational story में। आज हम स्त्री के त्रिया चरित्र की कहानी सुनाने जा रहे हैं। दोस्तों, प्राचीन समय में शीतलपुर नाम का एक राज्य था, जहां सत्यविलास नाम का एक राजा राज करता था। राजा का जैसा नाम था उसके गुण भी वैसे ही थे। वो विलासी था और उसका राज्य भी चरित्रहीन था। इस राज्य में सिर्फ पुरुषों का ही नहीं बल्कि महिलाओं का भी चरित्र ठीक नहीं था। वहां शादी के बाद भी किसी और से संबंध बनाना आम बात थी। उसी गांव में एक व्यापारी रहता था जिसका नाम आदित्य था। उसकी पत्नी का नाम मधुमिता था। वह प्रतिदिन सुबह अपने व्यापार करने जाता था। वह सुबह जाता और शाम को लौटता। मधुमिता दिन भर घर में अकेली रहती और ऊब जाती। मधुमिता बहुत सुंदर थी और प्रायः दर्पण में अपना रूप निहार कर प्रसन्न होती। शाम को जब आदित्य थका मांदा घर आता तो भोजन करके जल्दी सो जाता। मधुमिता घर पर ही होती। सारा काम निपटाकर और कपड़े बदलकर वह बिस्तर पर जाती, लेकिन तब तक आदित्य सो जाता। बेचारी मधुमिता उदास रहती और उसका अकेलापन उसे परेशान करता। बाजार से घर का सारा सामान वह स्वयं ही ले आती। एक दिन जब बाजार का सेठ कहीं बाहर गया हुआ था तो उसका छोटा पुत्र सुदर्शन उसकी दुकान पर बैठा हुआ था। सुदर्शन सुंदर और बलवान था। मधुमिता उसके यौवन पर मोहित हो गई और उन दोनों में प्यार बढ़ने लगा। अब प्रतिदिन रात को जब आदित्य सो जाता तो मधुमिता सुदर्शन से मिलने जाने लगी और सुबह होने से पहले ही लौट आती। इस प्रकार मधुमिता और सुदर्शन का मिलना जुलना जारी रहा। एक दिन जब आदित्य अपने व्यापार के काम के उद्देश्य से बाहर गया तो उसने देखा कि रास्ते में एक साधु बेहोश पड़ा है। उसने साधु पर ठंडा पानी के छींटे डाले। जब उस पर पानी के छींटे पड़े तो साधु ने अपनी आंखें खोली। आदित्य ने साधु को बैठाया, उसे पानी पिलाया और फिर कुछ खाने को दिया। इससे साधु की सेहत में सुधार हुआ और वह धीरे धीरे चलने लगा। आदित्य से साधु ने अनुरोध किया कि वह साधु को कुछ देर के लिए छोड़ दे, लेकिन आदित्य ने कुछ दिन उसके घर पर रहने के लिए साधु से विनती की और शाम को साधु उसके साथ उसके घर चल दिया। साधु को देखकर मधुमिता के मन में डर पैदा हो गया। उसे लगा कि अब उसकी चोरी पकड़ी जा सकती है, इसलिए उसने साधु को घर में रखने को मना किया। आदित्य मना करने लगा और समझाने लगा कि साधु महाराज एक दो दिन ही रुकेंगे। तब सुलक्षणा मान गई। रात को सबने खाना खाया और साधु के लिए आंगन में चारपाई लगा दी गई। आदित्य खाना खाकर जल्दी सो गया, लेकिन मधुमिता की आंखों में नींद नहीं थी। सुदर्शन उसके मन में बस गया था और उसका मन उसके पास जाने का कर रहा था। सुलक्षणा के शरीर में बेचैनी बढ़ती जा रही थी। उसे सुदर्शन की जरूरत महसूस हो रही थी। मधुमिता जाग गई और देखा कि आदित्य गहरी नींद में खर्राटे ले रहा था। साधु किसी अनजान व्यक्ति के घर में रह रहा था और मधुमिता ने उसे बड़ी मुश्किल से घर में रहने दिया था। मधुमिता का अजीब व्यवहार देखकर साधु को शक हुआ और उसने सोचा कि दाल में कुछ काला जरूर है। वह पूरी रात नहीं सोया और मधुमिता की हर हरकत पर उसकी नजर थी। जब मधुमिता उसके पास आई तो वह चुपचाप सोने का नाटक करने लगा। उसने देखा कि मधुमिता तैयार होकर कहीं जा रही है, लेकिन साधु चुप रहा। उसने ने देखा कि सुबह होने से पहले वापस आ गई थी। अब साधु को पूरी बात समझ में आ गई थी।
अगले दिन जब आदित्य अपने काम से लौटा तो साधु ने उसे मधुमिता से सावधान रहने को कहा और बताया कि उसकी पत्नी रात को किसी से मिलने जाती है। यह सुनकर आदित्य को मधुमिता पर बहुत गुस्सा आया और उसने मधुमिता को बहुत मारा। आदित्य के घर के पास ही रघुराम नामक नाई रहता था और उसकी पत्नी का सविता नाम था। मधुमिता की तरह सविता भी चरित्रहीन थी और उसका भी एक प्रेमी था, इसलिए उन दोनों की हालत एक जैसी थी और वे पक्के दोस्त बन गए थे। वह प्रेमियों के संदेश भी ले जाती थी, इसलिए वे एक दूसरे के प्रेमियों को अच्छी तरह जानते थे। उस रात जब मधुमिता काफी देर तक नहीं आई तो सुदर्शन को चिंता होने लगी। वह दौड़कर सविता के पास गया और मधुमिता को बुलाने को कहा। सविता जब मधुमिता के पास पहुंची तो उसने मधुमिता को एक खंभे से बंधा पाया। तब मधुमिता ने उसे सारी कहानी बताई। सविता ने सुदर्शन का संदेश मधुमिता को दिया। मधुमिता ने अपनी मजबूरी बताई कि वह बंधी हुई है। इस पर सविता ने कहा, मैं तुम्हारे बंधन खोल दूंगी, तुम और मैं तब तक मैं यहां तुम्हारी जगह पर बंधी रहूंगी जब तक तुम्हें सुदर्शन नहीं मिल जाते। सविता का यह प्रस्ताव सुनकर मधुमिता अत्यंत प्रसन्न हुई और सुदर्शन से मिलने चली गई। साधु महाराज खाट से नजर रखते हुए यह सब सुन रहे थे, लेकिन रात को वे चुपचाप खाट पर ही लेटे रहे। जब आदित्य की नींद खुली तो उसे मधुमिता पर थोड़ी दया आई। उसने सोचा कि शायद उसने ज्यादा सख्ती कर दी है और अब मधुमिता को मुक्त कर देना चाहिए। उसने सोचा कि यदि इस बार मधुमिता वादा करे कि वह अपने प्रेमी से मिलने नहीं जाएगी तो वह इसे खोल सकता है। आदित्य दूसरे कमरे से जोर से चिल्लाया, कलंकिनी, यदि तुम मुझे वादा करो कि तुम दोबारा उससे मिलने नहीं जाओगी, मैं तुम्हें खोल दूंगा। लेकिन वहां मधुमिता नहीं बल्कि सविता बंधी हुई थी। सविता ने सोचा कि यदि उसने कुछ कहा तो उसकी आवाज से आदित्य को पता चल जाएगा कि यह मधुमिता नहीं बल्कि कोई और है। इसलिए जब सविता चुप रही, कुछ नहीं बोली, आदित्य को गुस्सा आ गया और गुस्से में उसने कुल्हाड़ी उठाकर फेंक दी। कुल्हाड़ी सीधे सविता की नाक पर लगी और उसकी नाक कट गई। सविता को अंदर तक दर्द हुआ, लेकिन उसने आवाज तक नहीं निकाली। कुल्हाड़ी के वार के बाद आदित्य का गुस्सा थोड़ा शांत हुआ और वह फिर से सो गया। फिर थोड़ी देर बाद मधुमिता वापस आ गई। सविता की यह हालत देख सुनकर मधुमिता कांप उठी, लेकिन अब क्या किया जा सकता था। सविता अपने घर चली गई और मधुमिता फिर उसी खंभे से बंधी खड़ी रही। साधु त्रिया चरित्र लेटे लेटे यह सब देख रहा था। कुछ देर बाद जब आदित्य की नींद खुली तो उसने फिर अपनी पत्नी मधुमिता से कहा, देखो, तुम अब सच सच बताओ और वादा करो कि तुम कभी उससे मिलने नहीं जाओगी तो ठीक रहेगा, नहीं तो जैसे मैंने तुम्हारी नाक काटी है वैसे ही अब मैं तुम्हारे कान भी काट दूंगा। ये वचन सुनकर मधुमिता के षड्यंत्रकारी दिमाग में एक योजना आई। वो जानती थी कि नाक उसकी नहीं बल्कि सविता की कटी हुई है। उसने अपने चेहरा साड़ी के आंचल से ढका हुआ था और आदित्य को इस बारे में पता नहीं है। उसने इसका फायदा उठाने की सोची। फिर अपना त्रिया चरित्र दिखाते हुए वो जोर जोर से रोने लगी और रोते हुए बोली, तुम मर्द लोग बड़े निर्दयी होते हो, अपनी पत्नी पर झूठा आरोप लगाकर उसकी नाक काटते हो। तुमने मुझ पर जैसा आरोप लगाया, मैं कोई चरित्रहीन नहीं हूं, मैं एक पतिव्रता स्त्री हूं और आज मैं आपको साबित कर दूंगी कि मैं कितनी पतिव्रता औरत हूं। ऐसा कहकर उसने आसमान की तरफ देखा और भगवान से बोली, हे प्रभु, हे माता गौरी, हे सभी देवी देवताओं, आप सब मेरी बात मानिए और मेरे साथ न्याय कीजिए। मधुमिता ने ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना शुरू कर दिया। आदित्य यह सब देख और सुन रहा था और मंत्र का अभी तीन चार बार जाप ही हुआ था कि मधुमिता चिल्ला पड़ी, मेरी नाक जुड़ गई, मेरी नाक पहले जैसी हो गई। हे प्रभु, मैं आपकी आभारी हूं कि आपने एक पतिव्रता स्त्री की लाज बचाई और मेरे पति ने मुझ पर जो झूठा आरोप लगाया था उसे अस्वीकार कर दिया। आपका यह उपकार मैं जीवन भर नहीं भूलूंगी। तब तक सुबह हो चुकी थी। सुधर्मा को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हुआ, इसीलिए वह उसके पास गया और उसकी नाक को छू लिया। छूने के बाद उसने देखा कि वह पहले जैसी ही थी। वह आश्चर्य से मधुमिता को देखता रहा और अपनी गलती पर पछताने लगा और मधुमिता से माफी मांगी। उधर सविता ने अपने चेहरे पर कपड़ा इस तरह बांधा कि उसकी कटी हुई नाक दिखाई नहीं दे रही थी। सुबह होते ही नाई रघुराम अपनी दुकान के लिए तैयार हो रहा था। उसने सविता से कहा कि उसके बैग में एक उस्तरा कम है और कहा है सविता, जिसने पहले ही योजना बनाई थी कि वह ऐसा करेगी, इसलिए उसने रघुराम की तरफ चाकू फेंका। बड़े उस्तरे की जगह चाकू देखकर हरिराम का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। उसने अपना बैगक्ष खोला, उसमें से छोटा सा उस्तरा निकाला और सुशीला की तरफ फेंका। सविता की चाल कामयाब हो गई। वह यही चाहती थी। वह जोर जोर से चिल्लाने लगी। उसकी आवाज सुनकर आसपास के लोग आ गए और वहां भीड़ जमा हो गई। लोगों ने देखा कि सुशीला की नाक कटी हुई थी और उसकी नाक कटी हुई थी। सुशीला के हाथ में एक छोटा सा उस्तरा था। सुशीला कह रही थी कि उसके पति ने उसे बुरा चरित्रहीन कहकर बेवजह इस उस्तरे से उसकी नाक काट ली है। लोगों ने उसकी बात सच मान ली और रघुराम नाई की बुरी तरह पिटाई कर दी। इसी बीच राजा के सैनिक आ गए और रघुराम नाई को पकड़कर राजा के दरबार में ले गए। सविता ने खुद को सती सावित्री बताया और पतिव्रता बताई। उसने अपने पति पर उसे चरित्रहीन कहने का आरोप लगाया। सविता ने कहा उसके पति ने उसकी नाक भी काटी। राजा ने सोचा एक पत्नी अपने पति पर झूठा आरोप क्यों लगाएगी, इसलिए राजा ने रघुराम नाई को दोषी माना और उसे मृत्युदंड की सजा सुनाई। इस सजा की खबर पूरे राज्य में फैल गई। साधु महाराज आदित्य के घर पर रुके थे। साधु ने भी यह सुना और परेशान हो गए। वह दोनों महिलाओं के विश्वासघाती चरित्र से पूरी तरह वाकिफ थे और वह राजमहल की तरफ चल पड़े और राजा को मधुमिता और सविता का सब सच बता दिया और राजा ने दोनों को दरबार में बुलाकर कठोरता से सच बताने को कहा गया। तब दोनों ने अपनी सारी बातें सच बता दिया। अब मामला पूरी तरह से साफ हो चुका था। दोनों महिलाओं का अपराध सामने आ चुका था और रघुराम निर्दोष साबित हुआ। दोनों महिलाओं को इस षड्यंत्र के लिए कड़ी सजा मिल रही थी, लेकिन महिलाओं, बच्चों और साधुओं को मृत्युदंड नहीं देने का कानून नहीं था, इसलिए दोनों महिलाओं के नाक और कान काट दिए और दोनों महिलाओं और उनके प्रेमियों को सिर मुंडवाकर पूरे राज्य में घुमाया और राज्य से बाहर निकाल दिया। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि स्त्रियों के संदर्भ में एक कहावत कही गई है कि त्रिया चरित्र जाने नहीं, कोई खसम मारकर सती हुई। इस कहावत का अर्थ यह है कि स्त्री का चरित्र एक अबूझ पहेली है। यदि स्वयं नारायण भी स्त्री का चरित्र नहीं जान सके तो साधारण मनुष्य के विषय में तो कहना ही क्या। दोस्तों, स्त्री जाल की तरह जटिल व्यक्तित्व की स्वामिनी होती है। सती सावित्री होते हुए भी अपने आप को सही साबित कर सकती है। सबके सामने अपने आप को सही साबित करने के लिए वह तरह तरह के स्वांग रचती है। दोस्तों, जरूरी नहीं है कि दुनिया की सभी स्त्रियों का चरित्र ऐसा हो, कुछ ही स्त्रियों का चरित्र ऐसा हो, कुछ ही स्त्रियों का होती है। सभी स्त्रियां ऐसे दुष्ट चरित्र की स्वामिनी नहीं होती। आज यह कहानी सुनने के बाद आप जीवन में कभी किसी स्त्री से धोखा नहीं खाएंगे। उम्मीद है सभी श्रोताओं ने इस कथा को ध्यानपूर्वक सुना होगा और इस कथा से प्रेरणा लेकर अपने जीवन को बेहतर बनाएंगे, सफल बने। और हमारी सभी माताएं और बहनें जो इस त्रिया चरित्र की कथा सुन रही हैं, उन्हें इसे अपने ऊपर कभी भी हावी नहीं होना चाहिए। दोस्तों, कैसी लगी कहानी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद।